दोस्तों कैसा हो जब तुम जमीन के बहुत ही गहराई में बसी एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाते हो। यहाँ की हर चीज खतरनाक है जो इंसानों की जान ले सकती है और यहाँ से निकलना इतना आसान नहीं है। कहानी शुरू होती है भागते हुए एक आदमी से। इसका नाम मैक्स है। मैक्स डायनासोर से बचते हुए आगे की तरफ भाग रहा था, तभी आगे रास्ता खत्म हो जाता है और ये छलांग लगाकर जैसे ही इसे पार करने की कोशिश करता है तो ये इसी के अंदर गिरकर मर जाता है। इधर हम मैक्स के भाई ट्रेवर को देखते हैं। मैक्स को मरते हुए ट्रेवर अपने सपने में देखता है। दरअसल मैक्स धरती के नीचे बसी दुनिया की खोज में घर से निकल गया और तब से उसकी कोई खबर नहीं है। अगले दिन ट्रेवर के घर मैक्स की पत्नी एलिसाबेथ आती है और ये ट्रेवर से कहती है कि मैं अपने बेटे शेन को कुछ दिन के लिए तुम्हारे पास छोड़कर जा रही हूँ और जब मैं नया घर ढूंढ लूंगी तो फिर हम वहीं पर शिफ्ट हो जाएंगे, तब तक तुम्हें शेन का ध्यान रखना है। एलिसाबेथ ट्रेवर को मैक्स के सामान का एक बॉक्स देती है और फिर यहाँ से चली जाती है। ट्रेवर घर के अंदर आता है और शेन के सामने मैक्स के सामान का बॉक्स खोलता है। ट्रेवर शेन को मैक्स की कई सारी चीजें दिखाता है। इसी के साथ इन्हें मैक्स की एक किताब भी मिलती है। इस किताब का नाम होता है Journey to the Centre of the Earth. जब ट्रेवर इसे खोलकर देखता है तो इस किताब के अंदर इसे इसके भाई के नोट्स मिलते हैं। ट्रेवर को इसमें तीन जगहों के नाम मिलते हैं, बोलिविया, मंगोलिया और हवाई। ये देखकर ट्रेवर अपने भतीजे शेन के साथ तुरंत अपनी लैब में आता है। ट्रेवर कंप्यूटर स्क्रीन पर इन तीनों जगहों को देखता है। ये वो जगह है जहाँ पर ज्वालामुखी है और इन तीनों जगह का वातावरण भी वैसा ही है जैसा दस साल पहले था। ट्रेवर का भाई अचानक से गायब हुआ था। तभी शेन ट्रेवर को दिखाता है कि ऐसी ही जगह एक और है जो आइसलैंड में है। ये देखकर ट्रेवर अब आइसलैंड जाने की सोचता है। ट्रेवर अपने भतीजे से कहता है कि तुम्हारे पापा और मैं हमेशा ज्वालामुखी की गुफाओं के बारे में बात करते थे और इन ज्वालामुखी के अंदर ऐसे रास्ते हो सकते हैं जिनसे होकर हम धरती के सेंटर पर जा सकते हैं और मुझे लगता है कि मैक्स भी इसी की खोज में वहाँ पर गया होगा और अब मैं भी आइसलैंड जाना चाहता हूँ। ट्रेवर शेन को अपने साथ नहीं ले जाना चाहता था, लेकिन शेन इसके साथ चलने की जिद करता है और फिर दोनों आइसलैंड पहुँच जाते हैं। यहाँ पर ये सबसे पहले एक साइंटिस्ट के पास जाते हैं जो ज्वालामुखी पर रिसर्च करता है, लेकिन जब ये उसके घर पर जाते हैं तो यहाँ पर इन्हें साइंटिस्ट की बेटी हिना मिलती है। हिना बताती है कि इसके पिता की मौत तीन साल पहले ही हो चुकी है। मैक्स हिना को किताब दिखाते हुए इससे कहता है कि मुझे यकीन है कि मेरा भाई भी यहाँ पर आया होगा और वो तुम्हारे पिता से जरूर मिला होगा। हिना जब अपने पिता की किताब और मैक्स की किताब को देखती है तो इन्हें पता चलता है कि दोनों ने अपनी अपनी किताब पर एक जैसे मार्क कर रखे हैं। हिना ट्रेवर से कहती है कि मेरे पिता को भी लगता था कि धरती के नीचे कोई ना कोई दुनिया जरूर है। फिर ट्रेवर कहता है कि मैं उस ज्वालामुखी तक जाना चाहता हूँ। हिना इससे कहती है कि तुम वहाँ पर कार से नहीं जा सकते हो क्योंकि वहाँ चारों तरफ पहाड़ है। इसके बाद ट्रेवर हिना को भी अपने साथ लेकर जाता है क्योंकि हिना यहाँ के पहाड़ों के बारे में अच्छे से जानती थी। इसके बाद ये तीनों ज्वालामुखी के पास पहुँच जाते हैं और यहाँ पर इन्हें वो यंत्र भी मिल जाता है जिसे मैक्स ने दस साल पहले लगाया था। जैसे ही ट्रेवर इसे खोलने लगता है तभी यहाँ का मौसम खराब हो जाता है और बिजली चमकने लगती है। हिना और शेन जल्दी से भागकर एक गुफा में चले जाते हैं, लेकिन ट्रेवर इस यंत्र के बिना नहीं जाना चाहता था और ये इस एंटीने को निकाल लेता है। एंटीने के निकलते ही बिजली इसके पास ही गिरने लगती है। हिना ट्रेवर को इस एंटीने को फेंकने की बोलती है तो फिर ट्रेवर इस एंटीने को फेंककर गुफा में आ जाता है। तभी इस गुफा के ऊपर भी एक बिजली गिरती है जिससे गुफा का रास्ता बंद हो जाता है और तीनों इस गुफा में ही फंस जाते हैं।
हिना इनसे कहती है कि यहाँ पर एक बहुत पुरानी मिल है जहाँ अब किसी तरह का कोई काम नहीं होता है। इसके बाद तीनों आगे बढ़ते हैं और इस माइन के पास पहुँच जाते हैं। यहाँ पर इन्हें कुछ ट्रैक्स और ट्रॉलियाँ दिखाई देती है और ये सोचते हैं कि इन ट्रॉली से हम बाहर निकल सकते हैं। अब ये तीनों ट्रॉली पर बैठ जाते हैं और आगे बढ़ने लगते हैं। इनकी ट्रॉली बहुत तेजी से आगे बढ़ती है। एक जगह पर तो ट्रैक ही नहीं होता है, लेकिन फिर भी किसी तरह इनकी जान बच जाती है। फिर थोड़ी देर के बाद इन तीनों की ट्रॉली अलग अलग ट्रैक पर भागने लगती है। तभी ट्रेवर को पता चलता है कि हिना का ट्रैक खत्म होने वाला है, तो फिर ये हिना को जल्दी से अपनी ट्रॉली में कूदने को कहता है। हिना हिम्मत करके ट्रेवर की ट्रॉली में कूद जाती है। थोड़ी दूर जाने के बाद इनका ट्रैक भी खत्म हो जाता है, लेकिन ये दोनों ट्रॉली से कूदकर अपनी जान बचा लेते हैं। तभी यहाँ पर शेन भी आ जाता है और ये देखते हैं कि ट्रॉली के टकराने की वजह से यहाँ पर एक छेद हो गया है। और जब ये तीनों इसके अंदर जाते हैं तो ये चौंक जाते हैं क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ हीरे थे। शेन इनमें से कुछ हीरो को उठा लेता है। तभी इन्हें यहाँ पर कुछ टूटने की आवाज आती है। ट्रेवर समझ जाता है कि जिस जगह पर ये खड़े हैं ये ज्वालामुखी में पाए जाने वाला ऐसा पत्थर है जो बिल्कुल कांच की तरह पतला होता है और ये जरा सी हलचल में ही टूट जाता है। तीनों यहाँ से बहुत धीरे धीरे निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी शेन के बैग से एक हीरा नीचे गिर जाता है जिससे पूरी परत टूटकर धंस जाती है और ये तीनों एक खाई में गिरने लगते हैं। कहीं देर तक गिरने के बाद भी ये नीचे तल तक नहीं पहुंचते हैं। ट्रेवर इन्हें गिरते हुए बताता है कि मैंने इसके बारे में किताब में पढ़ा था और ये कहीं हजारों मील लंबी हो सकती है। कुछ मिनटों तक और गिरने के बाद इन्हें पानी की बूंदें हवा में उड़ती नजर आती है और फिर ये पानी के बहुत बड़े कुंड में गिर जाते हैं। इसके बाद ये पानी से बाहर आते हैं और जब ऊपर देखते हैं तो इन्हें यहाँ पर जुगनू की तरह चमकते हुए कुछ पक्षी दिखाई देते हैं। ट्रेवर बताता है कि ऐसे पक्षी आज से डेढ़ सौ मिलियन साल पहले धरती पर मौजूद थे। फिर जब ये आगे बढ़ते हैं तो इन्हें यहाँ पर एक अलग ही तरह की दुनिया दिखाई देती है। इसे देख ये पूरी तरह से अचंभित रह जाते हैं। ट्रेवर को समझ आ जाता है कि उसका भाई मैक्स और हिना के पिता सही थे और उस किताब में लिखी हर चीज भी बिल्कुल सही है। ट्रेवर इनसे कहता है कि कोई ना कोई तो यहाँ से जरूर बाहर निकला होगा और उसने बाहर निकलकर उस किताब के राइटर को इसके बारे में बताया होगा और अगर कोई यहाँ से बाहर निकल सकता है तो हम भी यहाँ से जरूर निकलेंगे। इसके बाद ये आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर इन्हें एक बहुत बड़ा सा पेड़ नजर आता है जिसके अंदर एक घर के जैसा बना हुआ था और ये समझ जाते हैं कि यहाँ पर जरूर मैक्स रुका होगा। यहाँ पर इन्हें मैक्स की डायरी और कुछ नोट्स भी मिलते हैं। इधर हिना को मैक्स की डेड बॉडी मिलती है जिसके बारे में इन दोनों को बताती है। ट्रेवर और शेन ये जानकर बहुत दुखी होते हैं। इसके बाद ये मैक्स के बनाए नोट्स को पढ़ते हैं और इन्हें पता चलता है कि यहाँ का तापमान कभी भी दो सौ डिग्री तक हो सकता है और इंसान एक सौ पैंतीस डिग्री से ऊपर जिंदा नहीं रह सकता है। इस समय यहाँ का तापमान पंचानवे डिग्री है। ट्रेवर कहता है कि जब हम यहाँ पर आए थे तब यहाँ का तापमान बयासी डिग्री था, यानी कि तापमान लगातार बढ़ रहा है। हिना कहती है कि हमें यहाँ से जल्दी से निकलना होगा और ये इस किताब में देखकर बताती है कि हमें यहाँ से उत्तरी साइड की ओर समुद्र को पार करना होगा और फिर एक गर्म पानी के झरने को पार करके हम पृथ्वी की सतह पर पहुंच सकते हैं। इसके बाद ये जल्दी से एक नाव बनाते हैं और यहाँ का तापमान एक सौ पैंतीस डिग्री से ज्यादा होने से पहले ही तीनों यहाँ से निकल जाते हैं। इनकी नाव बहुत तेजी से आगे की तरफ बढ़ रही थी, तभी इन पर कुछ खतरनाक समुद्री मछलियां हमला कर देती है और इन्हें खाने की कोशिश करती है। तभी यहाँ पर समुद्र का एक बहुत बड़ा क्रिएचर आता है और इन मछलियों को खाने लग जाता है। इस मौके का फायदा उठाकर ट्रेवर अपनी नाव को मोड़ लेता है, लेकिन तभी यहाँ पर हवा इतनी तेज हो जाती है कि इनकी नाव में बंधा पैराशूट भी खुलने लगता है। शेन पैराशूट को रोकने के लिए इनकी रस्सी को अपने हाथों से पकड़ लेता है, लेकिन तेज हवा के कारण ये इसे कंट्रोल नहीं कर पाता है और शेन भी पैराशूट के साथ ही हवा में उड़ जाता है।
शेन पैराशूट के साथ हवा में उड़ गया था, जिससे ट्रेवर और हिना से बिछड़ जाता है। इसके बाद जब शेन की आंख खुलती है तो ये किनारे पर होता है और इसे यहाँ पर वही पक्षी मिलता है जो इन्हें यहाँ सबसे पहले आते ही मिला था। ये पक्षी शेन को रास्ता दिखाता है और इसे पहाड़ी के दर्रों से होते हुए अंदर तक लेकर जाता है। शेन यहाँ पर तैरते हुए पत्थर देखता है और ये सोचता है कि अगर यहाँ पर पत्थर उड़ रहे हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ पर गर्म पानी का झरना भी होगा। शेन को इन पत्थर पर से होते हुए इस गहरी खाई को पार करना था, तो फिर शेन अपनी जान पर खेलकर इन पत्थरों पर चलने लगता है और इस खाई को पार कर लेता है। इधर ट्रेवर और हिना भी किनारे पर पहुंच जाते हैं। हिना ट्रेवर से कहती है कि शेन को हमारा प्लान पता है और मुझे लगता है कि वो हमें झरने के पास ही मिलेगा। तभी इन पर एक पौधा हमला कर देता है और ये हिना की गर्दन दबोच लेता है, लेकिन इससे पहले कि ये हिना को मारता, इतने में ट्रेवर इस पौधे को ही उखाड़ देता है और हिना की जान बचा लेता है। इधर शेन एक ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर कहीं बड़े बड़े कंकाल पड़े हुए थे। शेन इनको देख ही रहा होता है, तभी एक डायनासोर इस पर हमला कर देता है, लेकिन शेन इससे बच जाता है और यहाँ से भागने लगता है। डायनासोर भी इसका पीछा करता है और शेन भागते हुए एक गुफा में पहुंच जाता है। शेन जोर जोर से चिल्लाने लगता है। डायनासोर शेन को खाने के लिए इस गुफा को भी तोड़ देता है, लेकिन तभी शेन की आवाज सुनकर ट्रेवर यहाँ पर पहुंच जाता है और पीछे की दीवार को तोड़कर शेन को निकाल लेता है। ट्रेवर देखता है कि सामने वही गर्म पानी का झरना है जहाँ से ये बाहर निकल सकते हैं। ये दोनों झरने के पास पहुंच जाते हैं, लेकिन इस झरने का पानी इतना गर्म था कि इसे तैरकर पार नहीं किया जा सकता। तभी हिना डायनासोर के कंकाल की नाव बनाकर ले आती है और फिर तीनों इसमें बैठकर आगे बढ़ते हैं। थोड़ा आगे जाने के बाद ढलान आती है और इनकी नाव आउट ऑफ कंट्रोल होकर तेजी से आगे भागने लगती है। अब यहाँ पर पानी भी खत्म हो जाता है और इनकी नाव एक बहुत गहरी सुरंग में गिर जाती है और बीच में ही चट्टानों में फंस जाती है। ये देखते हैं कि नीचे धधकता हुआ लावा है। ट्रेवर इनसे कहता है कि हम लेट हो गए और गाइजर खत्म हो चुका है। दरअसल जब भी लावा में पानी गिरता है तो लावा ऊपर की तरफ बहुत तेज प्रेशर से गैस छोड़ता है और उसमें इतनी पावर होती है कि बड़ी से बड़ी और भारी से भारी चीज भी बाहर निकल जाती है। ट्रेवर कहता है कि अब यहाँ पर पानी दो से तीन घंटों के बाद आएगा, लेकिन तब तक तो हम यहाँ की गर्मी से ही मर जाएंगे। तभी ये देखते हैं कि यहाँ की दीवार गीली हो रही है, यानी कि इस दीवार के पीछे जरूर पानी होगा। इन दीवार की दरारों में मैग्नीशियम भी होता है, जिसकी मदद से दीवार पर आसानी से ब्लास्ट कर सकते हैं। ट्रेवर फ्लावर्स की मदद से इन दीवार पर ब्लास्ट कर देता है। ब्लास्ट होते ही दीवार से बहुत सारा पानी लावे में गिरता है। पानी के लावे में गिरने की वजह से यहाँ पर बहुत ही तेज प्रेशर वाली गैस बनती है और फिर इनकी नाव भी बहुत तेजी से ऊपर की तरफ बढ़ती है और कुछ देर के बाद ये सुरंग से बाहर निकलकर धरती की सतह पर पहुंच जाते हैं। इनकी नाव ढलान वाले खेत पर फिसलती हुई एक किसान के घर से टकरा जाती है। तभी किसान इनके पास आता है और जब भी अपने खेत पर हुए नुकसान को देखता है तो ये इन तीनों पर बहुत गुस्सा होता है। तभी शेन अपने बैग से एक हीरा निकालता है और इस किसान को दे देता है। हीरे को देखकर किसान खुश हो जाता है। तभी ट्रेवर बैग में देखता है कि शेन ऐसे ही और कई सारे हीरे अपने साथ लेकर आया है, यानी कि ये एक नई दुनिया की खोज करने के साथ साथ अब ये बहुत अमीर भी हो चुके थे। इसी के साथ ये कहानी भी यहीं पर खत्म हो जाती है और ऐसी इंटरेस्टिंग मूवी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं किसी दूसरी कहानी में, तब तक के लिए बाय।